ठंडी हवा थी जो आई, संभालो हमको, कभी ना जाए सहलाए, संभालो हमको, सभी से आगे जाए, हम ही हैं उनके प्यारे, सभी से आगे जाए। ठंडी हवा, हम ही तो है तुम्हारे खास, तभी तो है तुम्हारे पास, ना छोड़ो कभी हमारा साथ, कभी ना कभी तो नजर आ।
So welcome to the new vlog. So आज का व्लॉग है फर्स्ट टाइम जिम में। सो, हम काफ़ी लोग मुझसे भी पूछते यार GYM कैसे स्टार्ट करूँ, मेरे साथ टाइम नहीं है और मेरे साथ कोई दोस्त नहीं है, मेरा ट्रेनर नहीं है कि मुझे गेम बता सके ये और ये। सो, आपको मैं सबसे पहले कहता हूँ कि आप फर्स्ट टाइम जिम में ख़ुद ब खुद तो ट्रेनर ही होता ही है, वो आपको कुछ ना कुछ गेम बता सकता है। और दूसरी बात, वो आपको जब आप पहली बार जिम जाते हो तो कोई ना कोई ऐसा होता है कि आपको गेम बता सकता है, या जिम वाला पहले ही ट्रेनर आपके आपके दिनों में मिक्स गेम बता सकते हैं, ये पहले ये गेम है और ये गेम है। और कोई लोग कहते हैं कि मेरा फिटनेस सिर्फ मैं फ़िटनेस के लिए बराबर होना चाहता हूँ और कोई जिम वगैरह बॉडी नहीं बना, तो उनके लिए है कार्डियो वगैरह, रनिंग वगैरह सब कुछ। अगर वो थोड़ा बहुत जिम करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं, उनके लिए कुछ भी प्रॉब्लम नहीं, वो भी कर सकते हैं। और ये बात भी काफ़ी लोग करते हैं कि मैं जिम स्टार्ट करता हूँ बट मेरे साथ टाइम नहीं है कि ज्वाइन करूँ। मैं तो कहता हूँ कि एक बार चले जाओ, जानबूझ करना, बस चले जाओ। ये कभी आप कहोगे कि मैं अभी जाता हूँ, बस थोड़ा टाइम देखता हूँ, कल जाता हूँ, नहीं नहीं कल जाता हूँ, ये कल आपका नहीं आएगा, आज ही ज्वाइन कर लो, अपना फिटनेस बना लो। ये बात नहीं है कि आपको कुछ लोग कहते हैं ना कि आपकी जब आप जिम छोड़ देता हो ना तो फिर ख़राब हो जाओगी। ख़राब नहीं होगी, आपका मसल बने रहेंगे, बट आपकी बॉडी आहिस्ता आहिस्ता आपकी जो कट्स निकले हैं उस पर आहिस्ता आहिस्ता फैट निकल आएगा, आप आप नॉर्मल जैसे हो गए। उसके बाद जब आप कुछ महीनों बाद, कुछ मतलब महीनों बाद, हाँ आप ख़ुद ब खुद, मुझे पता है जिम वाले कभी भी हाँ, नहीं छोड़ेंगे जिम, उसका आदत बननी होती है, वो घर में भी स्टार्ट हो जाते हैं। वो एक बॉडी बिल्डर है, नाम भूल गया, उस वो एक दिन एयरपोर्ट में आ रहा था तो उसने सिर्फ जिम की डंबल की आवाज़ सुनी, तो वो तो कह रहा था कि बस अभी मिल गया जिम, यही जाता हूँ। वो एक दिन का फ़ीस दे दिया उसको और जिम वाले को और गेम लगाया। देखो वो एयरपोर्ट से काम के लिए आया था, बट उसने कहा था कि जिम ज़रूरी है, जिम के लिए पहले जाता हूँ, क्योंकि वो बॉडी बिल्डर है, खामखा जिम के लिए जाएगा। तो उसने रास्ते में ही, क्योंकि वो बहुत आदी हो जाता है जिम के साथ, तो मैं भी कहता हूँ कि आज ही चले जाओ, GYM join karo, अपना फिटनेस बना लो। या कुछ दिन के लिए छोड़ देते हैं, बॉडी ख़राब नहीं होगी ना आप ख़राब होगे, आपकी बस फैट्स आएंगे कट्स के ऊपर। तो आप कुछ महीनों बाद फिर स्टार्ट कर देते हैं, तकरीबन एक दो हफ्ते लगाते हैं, फिर आपकी बॉडी वैसी की वैसी हो जाती है। तो ये जिम के रूल्स होते हैं, आपके आप ख़राब नहीं होगे। और अगर आप स्टेरॉयड यूज़ करते तो उसका ज़िम्मेदार तो हम नहीं है ना, तो वो गलत साइड इन्फेक्शन तो लेगा ना, ये कब आ रहा है। तो यही बात है। और दूसरी बात ये कि आप डेली जाया करो, छुट्टियाँ मत करो। और दूसरी बात कि अगर आपको कोई दोस्त कहते हो कि मेरे साथ दोस्त नहीं है, तो दोस्त होने की कोई ज़रूरत नहीं है। दोस्त कुछ टाइम रहता है, वो आपने ख़ुद उसको क्या कहा होता है कि बस जज्बा चढ़ाया होता है, वो कुछ टाइम तक जज्बा होता है, फिर उसके बाद नहीं जाता। और इसके साथ आप भी जिम छोड़ देते। तो काइंडली आपसे रिक्वेस्ट है कि कोई दोस्त ज़रूरत नहीं, अगर आपके साथ है जिम की शौक़ रखता है, मिनट या बिल्कुल सही रखता है, तो वो अपने साथ ले जा सकते हो। उनके साथ, दोस्तों के साथ जिम गेम भी अच्छा लगता है। सही बात है ये, उसके साथ हेल्प भी मिल सकती है, वेट भी अच्छा उठा सकते हो। बट अगर किसी के साथ दोस्त नहीं है तो कोई बात नहीं, अकेले भी गेम लगा सकते हो। मैंने तो ये बात बता देता हूँ कि जब मैं पहली पहली बार जिम गया था तो मुझे सबसे पहले वो जिम का ट्रेनर था ना, जिसके वो मैनेजर कहते हैं कि ट्रेनर ही है, ट्रेनर ही कहते, तो उसने मुझे मिक्स गेम बताया। एक हफ्ते तक मैंने मिक्स गेम लगाया। उसके बाद उसने मुझे बताया कि बाइसेप ट्राइसेप आहिस्ता आहिस्ता चलता। तकरीबन एक साल तक मुझे ये पता नहीं था कि ये ट्राइसेप का गेम है, ये ट्राइसेप पर फोकस देता है ये गेम मसल का, और ये बाइसेप का, ये चेस्ट शोल्डर। बस मैं गेम लगा रहा था। उसने कहा कि ट्राइसेप बाइसेप, बस गेम बस गेम तो सीख लिया, एंगल मेरा बराबर हो गया। फिर मुझे ये नहीं मालूम था कि ये गेम जब मैं एंगल से लगा रहा हूँ ये किस जगह फील करता है।
इसका मुझे पता नहीं, ये तकरीबन एक साल के बाद मुझे पता चला। ये आप पर डिपेंड करते हैं और आपके जिम पर डिपेंड करता है कि आप ये गेम सीख जाओ। सही बात है। और दूसरी बात ये है कि मैंने एक हफ्ते मिक्स गेम लगाया। मिक्स गेम के बाद मैं आहिस्ता आहिस्ता चलता रहा स्टेप बाय स्टेप। तो उसके बाद मैंने एक दिन थाइस गेम लगाया था। थाइस गेम मैंने लगाया था पहली पहली बार, मैं जगह से भी नहीं उठ रहा था। तो एक बंदे ने मुझे जिम से हाथ से उठाया कि बाइक तक नीचे बैठ बैठाया, मतलब तीसरी मंजिल पे जिम थी और कोहाट में है वॉल जिम। तो बाइक तक मुझे बैठाया। मैं इतना तकरीबन दो दिन तो मैं सही चल नहीं सकता था। उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता पर जिम में आता था, आहिस्ता आहिस्ता बस बहुत। फिर उसके बाद मैं आदी हो गया, क्योंकि एक हफ्ते तक आपकी बॉडी भी बहुत दर्द करती है स्टार्टिंग में, उससे कोई घबराना नहीं और घबराना बिल्कुल नहीं कि ये मेरा बहुत मैंने वो किया ये किया। जिम में सबसे पहले आपको ये टारगेट रखना है कि आपको डेली आना है। दूसरी बात, जब जिम में आते हो तो किसी के साथ ना गपशप और ना बातें करना है, बस अपना गेम लगाना है, क्योंकि उससे अपना टाइम वेस्ट होता है। दूसरी बात, आपको मैंने पिछले व्लॉग में भी बताया था कि अगर आप रेस्ट ज़्यादा करोगे तो आपकी बॉडी को फिर दोबारा वार्म अप की ज़रूरत होती है, फिर आपकी बॉडी ठंडी हो जाती है, गेम का मज़ा ही वो कुछ नहीं होता। जब आपकी बॉडी गर्म हो जा होती है तभी आपका सही गेम लगेगा। तो किसी के साथ बातें नहीं करना और माल टिकाया करो। सो जिम को ज्वाइन करो, अपना फिटनेस बना लो। अगर मैं बता दूँ तो बहुत से लोग कहते हैं कि जिम आपका फ़ायदा, आपको फ़ायदा क्या देते हैं? बहुत फ़ायदे देते हैं। सबसे पहली बात मैं बता दूं कि अगर तू जिम ट्रेनर बन गया, तकरीबन तीन चार पाँच छः साल अपनी जिम कर दी, ऐसे भी अगर मैं कहता हूँ काम भी किया करो, जिम भी ज्वाइन किया करो। और दूसरी बात, अगर काम नहीं करते ना, कुछ प्रॉब्लम है घर से, या मैं तो कहता हूँ पाकिस्तान में अगर आप अदर सिटीज़ से हो, लाहौर, इस्लामाबाद, पिंडी, कराची से वगैरह से ना, पेशावर से, तो आप काम भी कर सकते हो, क्योंकि वहाँ की सैलरी ये छोटे मोटे शहरों की से तो मैं अगर कहता हूँ कि सैलरी अगर बहुत हो ना तो पाँच छः हज़ार, सात हज़ार, आठ हज़ार, छः सात हज़ार यही दरमियान आपको महीना दे देते हैं। तो क्या करो इंसान के अगर आपकी इनकम बजट सही नहीं है तो क्या करो, बिल्कुल सही कोई बात नहीं है। GYM भी क्या करो ऐसा ऐसा। बस मैं तो कोशिश करता हूँ कि आपको भी यही कहता हूँ कि आप ट्रेनर बन जाओ। ट्रेनर जब आप बाहर जाओगे ना दुबई या कतर, सबसे पहले बात ये तो अपना काम स्टार्ट किया करो, कोशिश किया करो। कुछ टाइम तक लोग वो बराई नौकरी करते हैं, जॉब करते हैं, फिर जॉब को छोड़ दिया करो। ट्रेनर बन जाओ, कुछ पैसे जमा करो, बाहर ही अपना GYM खोल लो या पाकिस्तान में अपना अपना GYM खोलो। सही बात है ना, यही बात है। और इनको भी कह दो कि यार GYM में इससे फ़ायदा होता है, ऐसे फ़ायदा होता है। और और उसे आप ऑनलाइन बिजनेस भी कर सकते हो, अर्निंग प्रोटीन वगैरह, इसका सप्लीमेंट दुकान वगैरह भी खोल सकते हो। ऑनलाइन भी भेजो और अपने GYM से भी भेजो। GYM का भी फ़ायदा और दुकान का भी फ़ायदा, ऑनलाइन का भी फ़ायदा। कितने आपका माइंड होना चाहिए, सोच होना चाहिए। तो और अपना यूट्यूब चैनल बना लो, फेसबुक पेज बना लो, लोगों को फिटनेस सिखाओ। फिटनेस के बारे में क्या टिप्स होते हैं, ये होते हैं और ये होते हैं। काफ़ी लोग GYM भी चलाते हैं, अपना काम भी करते हैं, जॉब भी करते हैं, ऑनलाइन बिजनेस भी करते हैं, यूट्यूब भी चलाते हैं, काफ़ी काम करते हैं वो अकेले। और हमारे हम कुछ लोग कहते हैं कि ये थर्टीन फोर्टीन प्रो मैक्स कैसे लेते हैं ये लोग, पैसे कहाँ से आ जाते हैं? भाई साहब यही से आ जाता है, काम करते हैं, मेहनत करते हैं। और आप को ताने देते हो कि आप GYM छोड़ देते हो फिर आपकी बॉडी ख़राब हो जाएगी। अरे कैसे ख़राब होगी जब हम छोड़ेंगे ही नहीं। हमारी कामयाबी और सब कुछ जुनून ही यही है, हाँ ना। जैसे खान को अपनी ज़िद बनाई हुई है तो ऐसे GYM में भी ज़िद चलता है, पता है। GYM को भी अपना ज़िद बना लो कि मैं बनाऊंगा, ऐसे ही बनाऊंगा, छोड़ूंगा नहीं सारे को। यही बात है, मोटिवेशन होना चाहिए, मोटिवेशन। हमारे मिडल मिडिल क्लास फैमिली में जो में से कुछ है कि वो घर में बैठे रहते हैं, बस गेम पबजी वगैरह खेल देते हैं। अगर आपकी बाहर का इरादा है तो वो अलग बात है, वो हो जाएगा। अगर आप तकरीबन ग्यारह बारह साल के हो, ग्यारह बारह साल की बात की मैं ही कर रहा हूँ कि आप तेरह चौदह, ये इनके दरमियान जो बच्चे होते हैं ना, वो अगर मैं कहता हूँ कि यूट्यूब चैनल बना ले या कोई ऐसा बिज़नेस स्टार्ट करे तो हमारी उम्र तकरीबन उन्नीस बीस साल तक पहुँचेगा तो उनके अपने कारोबार होगा। ये पबजी फ्री फायर से कुछ नहीं बनेगा। हाँ ये बात है, ये ट्रिप मैं काफ़ी अपनी कज़न्स को भी देता हूँ भाई लोगों को कि अपना चैनल बना लो, गेम के बारे में यूट्यूब में बता दो, आप दोस्तों को ना आप यूट्यूब फैमिली में बता दो कैसे काम किया करो, अपना फिटनेस बना, टाइम ज़ाया नहीं करो। आपके साथ तकरीबन अगर टाइम है तो अगर आप बीस पच्चीस साल तक अपना आपके साथ टाइम है, उसके बाद अगर आपने बीस पच्चीस साल तक कुछ ना कुछ किया हो, अपना कारोबार बिजनेस हो, उसके बाद आपने शादी वगैरह कर ली तो आप बर्बाद हो गए। अगर आपने कुछ नहीं किया, आपने आपका कुछ कोई कारोबार ना होगा, बर्बाद हो गए, जलील हो गए। कुछ टाइम ऐसे जलील हो गए ना कि बाहर मजबूरी से आप बाहर चले जाओगे, या अगर आप यहाँ मजदूरी कर या तो रेड़े पर लग जाओगे। अगर आपके साथ फैमिली के सपोर्ट हो तो आप कोई दुकान वगैरह खोल दोगे। चलो आपने वीज़ा लगाया, सबसे पहले ये बात है ना, आपने वीज़ा लगाया, कुछ उम्र तक तो आप अपने बच्चे को भी नहीं देख सकोगे, बच्चों को कोई भी नहीं, आप नहीं दे सकोगे। आपके उसका मुस्तकबिल क्या होगा, वो क्या करता है, कैसे स्कूल पढ़ता है, किसके साथ बैठता है और किसके साथ, ये आपके माइंड में होना चाहिए। हमारे हम हमारे लोग बहुत छोटा सोच रखते हैं, पता है। वो शाहिद अनवर के हंड्रेड परसेंट मैं सपोर्ट करता हूँ, वो एक एक बात सही करता है। किसी से उम्मीद ये ना रखो ये मेरे लिए कुछ करेगा। सबसे से सबसे कामयाब इंसान का तजुर्बा है कि वो किसी से उम्मीद नहीं रखता, पता है। सो काइंडली खुद ही अपनी ज़िंदगी बना लो, आज ही उठ जाओ। ये मुझे भी ये बहुत होता है कि कल करूँगा, कल करूँगा, ये कल नहीं आता, ये कल आज ही कल कर लो। बहुत मोटिवेशन सी चल गया यार, <laughs> जज्बा चल गया। ये जो मैं आपकी बात आपको बात नहीं करता, इसमें भी मैं भी सोचता हूँ, बट मैं कोशिश करता हूँ कि उठ जाऊँ और शेरों की तरह। सो इंशाल्लाह कोशिश करते हैं। इसी से मैं फर्स्ट टाइम मैं आपको शॉर्ट्स भी दिखाता हूँ कि मेरे पिक्चर्स मैं पहले कैसे था। ये तकरीबन जो मैं आपको पिक्चर दिखा, ये भी मैंने तकरीबन एक साल तक किया था। फिर भी आ, मतलब मैंने एक बार वज़न कम कम किया था उसके बहुत, उसके बाद मैंने खुराक स्टार्ट कर दी। पहले सबसे पहले अगर मैं बता दूँ तो मेरा कोई बॉडी वगैरह नहीं थी, कमज़ोर था, मसल नहीं थी, बाइसेप वगैरह चेस्ट अप कुछ भी नहीं था। उसके बाद खुराक स्टार्ट किया, खुराक करने के बाद मोटा हो गया, मोटा करने के बाद फिर छोटा लीन बॉडी बना ली, मतलब बॉडी नहीं थी, बस वज़न कम किया था, वेट कम किया था। फिर उसके बाद फिर खुराक स्टार्ट किया, फिर वज़न कम किया था, फिर मतलब फिर वज़न ज़्यादा होते। फिर अभी मैंने सही बॉडी के साथ सख्त और हार्ड बना ली और आप ख़ुद रोज़ डेली वीडियोस में भी देखते हो और यही बना ली। अभी फुल नहीं बनी, कुछ आहिस्ता आहिस्ता बनेगी टाइम टाइम के लिहाज से। जब फुल बनेगी तो आप भी मेरे साथ हो, ख़ुद ब खुद आहिस्ता चलेंगे इंशाल्लाह। सो सो कैसे लगा व्लॉग यहाँ पर ख़त्म कर देते हैं और कमेंट शेयर लाइक ज़रूर करना और ये इन बातों को फोकस देना। और मैंने इसके बाद मैं और आपको भी पिक्चर्स दिखाऊंगा कि मैं पहले कैसा था, अब कैसा हूँ। सो और पिक्चर भी देख लो, खैर है कुछ पिक्चर्स हैं, वीडियोस भी हैं, मैं आपको बता देता हूँ कि स्टार्टिंग में मेरा बाइसेप कैसे बने थे, कट्स वगैरह नहीं थे, कट्स अभी निकल आए। सो सो कैसे लगा ब्लॉग कमेंट में ज़रूर बता देना, लाइक शेयर कमेंट कर देना और दोस्तों को भी शेयर कर देना ताकि दोस्तों को भी हेल्प हो जाए। शायद क्या पता मेरे वीडियो से दूसरे दोस्त की दूसरे दोस्त को भी जज्बा चल जाए और वो अपनी ज़िंदगी बना ले। ऐसी एक पहली बात मैं ये बात कर देता हूँ कि अप, अपना दिल साफ़ करो और हर किसी के लिए सही मशवरा दे दो। वो कहते हैं ना कि जब अगर आप अपने भाई के लिए दुआ करोगे ना कि या अल्लाह मेरे भाई को ऐसे ऐसी दी, तो अल्लाह कह के आप अपने भाई के लिए मांगते हो, मैं सबसे पहले आपको ही दे देता हूँ। ये बात है यार। सो ब्लॉग को कमेंट करो या कुछ प्रॉब्लम हो वो बता दो, और लाइक शेयर कर दो। सो चैनल को सब्सक्राइब करो। सो प्लीज़ यार सब्सक्राइब करो ताकि आपको नई आने वाली वीडियोस जल्दी मिल जाए और बेल का आइकन ज़रूर दबाना और दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज़। So take care.
Subscribe my YouTube channel. Press the bell icon, select all for more videos.